Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to start another important topic in the series of transistor amplifier. Okay, इससे पहले हम लोगों ने इससे पहले वाले टॉपिक में ट्रांजिस्टर amplifierWorking को डिटेल में पढ़ा था कि ट्रांजिस्टर amplifierWorking होता क्या है, और फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि मल्टी स्टेज ट्रांजिस्टर amplifierWorking क्या होता है, उसका क्या यूज है, why we are using multi stage transistor amplifier। Okay, तो हम लोगों ने उसमें पढ़ा था कि एक स्टेज यानी एक सिंगल स्टेज ट्रांजिस्टर amplifierWorking जो होता है, यानी जिसको कहते हैं common emitter transistor configuration amplifier, वो क्या होता है, उसका गेन हम लोगों का अगर डिजायर्ड आउटपुट के लिए सफिशिएंट नहीं होता है तो हम लोग क्या करते हैं, एक से ज़्यादा ट्रांजिस्टर को इस तरह से कनेक्ट करते हैं कि पहले स्टेज का ट्रांजिस्टर का जो आउटपुट हो वो दूसरे स्टेज के ट्रांजिस्टर के इनपुट में काम आए। ओके, और दूसरे स्टेज का ट्रांजिस्टर का आउटपुट तीसरे स्टेज के ट्रांजिस्टर के इनपुट के लिए काम आए। तो इस तरह से क्या होता है, पहले स्टेज का जो आउटपुट होता है वो आउटपुट सिग्नल सेकेंड स्टेज के लिए इनपुट सिग्नल की तरह काम करता है। और एम्पलीफिकेशन क्या होता है, स्टेप बाय स्टेप होता है। पहला स्टेज का एम्पलीफिकेशन होने के बाद फिर दूसरे स्टेज में जाता है, दूसरे स्टेज का एम्पलीफिकेशन होता है, फिर तीसरे स्टेज में जाता है। तो ऐसा कनेक्शन था जिसको हम लोग कहते थे मल्टी स्टेज। साथ में दूसरा नाम उसका क्या होता है, कैस्केडिंग amplifierWorking भी उसको कहते हैं। कैस्केडिंग यानी एक से ज्यादा ट्रांजिस्टर को इस तरह से कनेक्ट करना कि पहले का आउटपुट दूसरे के इनपुट में जाए, दूसरे का आउटपुट तीसरे के इनपुट में जाए। तो इस तरह का कॉन्फ़िगरेशन कहलाता है कैस्केडिंग ट्रांजिस्टर amplifierWorking। Okay, आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं इसका नाम है Push-pull amplifier। ये Push-pull amplifier है क्या और कहाँ काम आता है? तो जो हम लोग ट्रांजिस्टर amplifierWorking सर्किट मतलब ट्रांजिस्टर amplifierWorking का जो लेक्चर स्टार्ट किए हैं उसी सीरीज में इसका भी नाम आता है जिसका नाम है Push-pull amplifier। तो अलग-अलग टाइप के amplifierWorking में ये Push-pull amplifier कहाँ यूज होता है और इसका मतलब इसको पढ़ने के बाद हम लोगों को क्या इसका यूज हो सकता है, कहाँ हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। तो बेसिकली Push-pull amplifier जो होता है हम लोग वहाँ यूज करते हैं जहाँ हम लोगों को डिस्टॉर्शन को कम करना होता है। सिग्नल में अगर डिस्टॉर्शन आ रहा है या फिर नॉइज आ रहा है या फिर अनवांटेड सिग्नल उसमें मिक्स हो जा रहा है, जैसे कि आपने कुछ कहा, आप अपने फ्रेंड से फोन पे बात कर रहे हैं सपोज, ठीक है, फोन से बात कर रहे हैं, बीच में आपको घर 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 आवाज आ रहा है, ठीक है, आप उसकी आवाज सुन पाएंगे? नहीं सुन पाएंगे। आपको वो बोलेगा कि फलाना जगह आ जाइए तो आप पहुंच जाएंगे कहीं और, क्योंकि आपको आवाज तो सुनाई दिया नहीं ठीक से, बीच में नॉइज आ गया। ये क्या होता है, डिस्टॉर्शन होता है, नॉइज होता है। और हम लोग फोन पे बात करते हैं तो क्या चाहते हैं, एकदम ऐसा क्वालिटी आए कि एकदम कान को भी पीसफुली सुनाई दे और हम लोगों को सुनने में अच्छा लगे, बात करने में अच्छा लगे। अगर बा-, बीच में सिग्नल में घर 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 आवाज़ आएगा तो आप तुरंत इरिटेट हो जाएंगे और बोलेंगे अरे यार रखो फोन, बहुत मतलब घबरा रहा आवाज़, समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा नहीं हो रहा है, बाद में बात करते हैं, काट दिया जाएगा फोन। तो उसी के लिए क्या कहते हैं, ऐसा सिग्नल जो हमको चाहिए, ठीक है, जो सिग्नल हमको चाहिए वो क्या है, मेन हमारा इनपुट सिग्नल है, जिससे हम जैसे हम लोग बोला, जो हम लोग बात कर रहे हैं, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इसमें माइक में अगर डिस्टॉर्शन आ जाए तो आपको क्या क्लियर सुनाई देगा? शुरू का जो मेरा कुछ वीडियो था, एक दो तीन चार वीडियो शुरू में मैंने नॉइज़ को कम करने के लिए बहुत कोशिश किया था, लेकिन बीच में क्या आता था, घर घर का आवाज़ आता था। तो उसमें क्या है, आप लोगों ने कहा सर आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा है, तो आवाज़ क्लियर नहीं आता, सुनने में अच्छा नहीं लग पा रहा है, ये वो होता था ना, तो वो क्या था, that's called noise.
ये क्या, वो क्या था, नॉइज था। तो कोई भी सिग्नल जब हम लोग भेजते हैं, मतलब हम लोग अभी फ़ोन पे बात करें सपोज अपने दोस्त से, तो पहले क्या होगा, हमारे मोबाइल से वो सिग्नल क्या होगा, ट्रांसमिट होगा, ट्रांसमिट होगा वो टावर तक पहुंचेगा, मोबाइल टावर तक, ओके। वहाँ जाने के बाद वो क्या होगा, एम्पलीफाइड होगा। एम्पलीफाइड होने के बाद उसको क्या हो जाएगा, एयर में ट्रांसमिट कर दिया जाएगा। एयर से कम्युनिकेशन होता है, वायर से तो होता नहीं है, वायरलेस कम्युनिकेशन है। तो वायरलेस कम्युनिकेशन यानी एयर में ट्रांसमिट किया जाता है। तो बाहर में क्या है, बहुत सारा नॉइज है, यानी मशीन चल रहा उसका आवाज़, आदमी चिल्ला रहा उसका आवाज़, हर चीज़ का साउंड तरह तरह का। तो अगर ये हमारा वॉइस उस बाहर के अनवांटेड वॉइस के साथ मिक्स हो जाएगा और रिसीव होगा जब आपके रिसीवर पे, तो वो सिग्नल क्या होगा, अनवांटेड सिग्नल होगा। कोई डिजायर्ड ही, मतलब डिजायर्ड सिग्नल जो हम लोग भेजना चाह रहे थे वो तो पहुंचा ही नहीं, बल्कि उसमें क्या हो गया, सारा के सारा अनवांटेड सिग्नल आके मिक्स हो गया, और मिक्स होने के बाद जो इंपॉर्टेंट सिग्नल, जो इंपॉर्टेंट आपका मैसेज था वो कोलैप्स कर गया, खत्म हो गया। ये नहीं होगा। तो हम लोग क्या चाहेंगे कि जो हम लोग भेज रहे हैं सिग्नल, वही सिग्नल जाके वहां रिसीव हो, यही चाहते हैं ना। तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, फिल्टर करना पड़ेगा। जाहिर सी बात है, जो वॉइस हमारे रिसीवर पर रिसीव हो रहा है उसको हम लोगों को फिल्टर करना पड़ेगा, अनवांटेड सिग्नल को हटाना पड़ेगा, तभी हम लोग वहाँ पे प्रॉपर्ली रिसीव कर पाएंगे, जिसको जो सिग्नल हम लोग भेजा था वो रिसीव हो पाएगा। तो उस, इस पर्पस के लिए हम लोगों ने क्या किया, एक एम्पलीफायर को डिजाइन किया, जिसका काम क्या होता है, जो हमारा डिजायर्ड, जो हमारा डिजायर्ड आउटपुट सिग्नल है, हम सिर्फ उसको क्या करते हैं, रिसीव करते हैं। मतलब डिजायर्ड आउटपुट को रिसीव करते हैं रिसीवर पे, और बाकी जो हमारा अनडिजायर्ड आउटपुट है, जो कि नॉइज है या बाहर का जितना भी डिस्टर्ब अनवांटेड सिग्नल होता है, हम उसको क्या करते हैं, कैंसिल आउट करते हैं। कैंसिल आउट का मतलब क्या हो गया कि जैसे हम आप, आपको बात करें, एक सेकेंड, जैसे मैं आपको कहूं कि <clears throat> यहाँ देखते हैं, ओके, हम्म, तो मैं अगर कहूं कि मेरा सिग्नल जो है वो है V M sine three omega T plus V M sine two omega T plus V M sine omega T, okay, और साथ में we not, यानी V naught plus V M sine three omega T, V M sine two omega T, V M sine omega T. ये मेरा सिग्नल है। सपोज ये मेरा जो सिग्नल हम ट्रांसमिट करना चाहते हैं वो ये है। इसमें क्या है, ये तो आपका डीसी हो गया, डीसी सिग्नल, क्योंकि इसमें कोई भी हार्मोनिक कंपोनेंट नहीं है, यानी सिनुसॉइडल सिग्नल का कोई कंपोनेंट नहीं है, तो ये हो गया डीसी, ओके। ये क्या है, ये आपका सिनुसॉइडल कंपोनेंट है, ये भी है, ये भी है, ठीक है। इसमें क्या है, सिनुसॉइडल में भी दो तरह का कंपोनेंट है, एक है ऑड थ्री, ये है इवन, और ये है ऑड, तो ये कहलाता है ऑड हार्मोनिक। ये और ये क्या कहलाएगा, ऑड हार्मोनिक, और ये क्या कहलाएगा, इवन हार्मोनिक, ओके। तो जो हमारा मेन सिग्नल होता है, मान लीजिए हम लोग जो मेन सिग्नल हमारा है वो है ये we not है और V M sine two omega T है। हम लोग ये इन दोनों को ट्रांसमिट किया, इन दोनों को ट्रांसमिट किया किसके लिए, रिसीवर के लिए। लेकिन बीच में नॉइज के कारण ये दोनों कंपोनेंट भी आ गया, ये जो ऑड हार्मोनिक कंपोनेंट है ये भी उसके साथ ऐड हो गया।
ओके, तो हम लोग क्या चाहते हैं कि रिसीवर पे जाने के बाद ये ऑड हार्मोनिक कंपोनेंट क्या हो जाए, इस सिग्नल से इमिट हो जाए, क्या हो जाए, निकल जाए। तो हम लोग इसके लिए क्या करते हैं, इस सिग्नल को, कंप्लीट सिग्नल को एक Push-pull amplifier पे क्या करें, Push-pull amplifier के इनपुट पे अप्लाई कर देते हैं। जब ये Push-pull amplifier के इनपुट पे अप्लाई करते हैं तो ये क्या होता है, ये Push-pull amplifier इस ट्रांसफार्मर कपलिंग को इस तरह से कपल किया हुआ है कि इसका सेकेंडरी वाइंडिंग दो पार्ट में डिवाइड है। सेकेंडरी, ये प्राइमरी वाइंडिंग हो गया ट्रांसफार्मर का, ये सेकेंडरी वाइंडिंग, ये दो पार्ट में डिवाइड है। तो ये क्या करता है, जो इनपुट सिग्नल आता है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। एक पॉजिटिव पार्ट हो गया और दूसरा क्या होगा, निगेटिव पार्ट हो गया। ओके, ये इस तरह से डिवाइड कर देता है। Then divide होने के बाद ये क्या होता है, ये अलग से इस पहला वाला पार्ट जो है वो Q1 transistor के थ्रू एम्पलीफाइड होके यहाँ पे आता है और दूसरा पार्ट जो है वो Q2 transistor amplifier के थ्रू एम्पलीफाइड होके यहाँ पे पहुंचता है। और फाइनली इन दोनों को पहुंचने के बाद क्या होता है, इन दोनों को सब्सट्रैक्ट कर दिया जाता है। यानी पहला कंपोनेंट मान लीजिए पहला V1 आ रहा है एम्पलीफाइड होने के बाद, दूसरा आपका क्या आ रहा है, V2 आ रहा है। तो आउटपुट जो हम लोग को मिलता है लोड पे, यानी यहाँ पे जो आउटपुट चाहिए हम लोगों को वो चाहिए V1 minus V2, V1 minus V2। तो ये दोनों क्या होता है, अलग अलग कंपोनेंट के साथ होता है कि V1 में मान लीजिए सपोज आपका क्या है, इस तरह से मिक्सिंग वाला है, और V2 में क्या है आपका, सिर्फ ऑड हार्मोनिक है। सिर्फ ऑड हार्मोनिक का मतलब क्या हुआ, V1 Vm sin three omega t, Vm sin omega t, ये इस फॉर्म में V2 है। जब इन दोनों को हम घटाएंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, V naught plus Vm sin two omega t मिल जाएगा। Vm sin three omega t और Vm sin omega t क्या हो जाएगा, कैंसिल होके, कैंसिल होके क्या हो जाएगा, घट, जब घटाएंगे तो दोनों एक दूसरे को क्या कर देगा, कैंसिल आउट कर देगा। कैंसिल आउट होने के बाद जो हम लोगों का डिजायर्ड आउटपुट मिलेगा वो मिलेगा Vm V naught plus Vm sin omega, sin two omega, sin two omega t मिलेगा। Okay, sin two omega t मिलेगा जो हम लोगों को डिजायर्ड चाहिए था। तो ये Push-pull amplifier इस तरह से वर्क करता है कि ये क्या करता है, ऑड हार्मोनिक को कैंसिल आउट कर देता है और जो हमारा इवन हार्मोनिक होता है, जो डिजायर्ड आउटपुट होता है उसको लोड पे ट्रांसमिट कर देता है। ओके, तो इस तरह के ट्रांजिस्टर amplifier को हम लोग कहते हैं Push-pull amplifier. Clear? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आपको ये ट्रांजिस्टर amplifier जब आप ड्रा करने के लिए आए, draw the Push-pull transistor amplifier, तो आप इस तरह से ड्रा करेंगे कि दो ट्रांसफार्मर होगा, एक प्राइमरी में एक सेकेंडरी में, यानी एक इनपुट साइड में होगा और एक आउटपुट साइड में ट्रांजिस्टर, एक इनपुट साइड में आपका ट्रांसफार्मर लगा होगा और एक आउटपुट साइड में। यहाँ देख रहे हैं इनपुट साइड में ये ट्रांसफार्मर है, ये आउटपुट साइड में ट्रांसफार्मर है। इनपुट साइड का ट्रांसफार्मर क्या है, सेकेंडरी वाइंडिंग क्या है, दो पार्ट में डिवाइड है। वैसे ही यहाँ पे क्या है, इनपुट साइड का प्राइमरी वाइंडिंग दो पार्ट में डिवाइड है। आउटपुट क्या है, आउटपुट में जो है आपका वाइंडिंग क्या है, ये वाला सेकेंडरी कहलाएगा, ये प्राइमरी कहलाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे ये प्राइमरी कहलाएगा और ये वाला सेकेंडरी कहलाएगा। क्लियर? तो इस तरह से अरेंज करना है कि पहला पार्ट अलग से पहले ट्रांजिस्टर के थ्रू एम्पलीफाई हो, दूसरा पार्ट दूसरे दूसरे ट्रांजिस्टर के थ्रू एम्पलीफाई हो, और फाइनली ये दोनों क्या हो, समअप होने के बाद जब आपके लोड पे पहुँचे तो लोड पे जो आउटपुट मिले वो सिर्फ और सिर्फ क्या हो, उसमें इवन हार्मोनिक सिग्नल हो, जो डिजायर्ड आउटपुट है आपका। क्लियर? तो I hope आपको ये Push-pull amplifier का सर्किट समझ में आ गया हो। तो मैंने इसका यहाँ पे डेफिनेशन लिख रखा, लिख रखा है, सेम चीज़ जो मैंने आपको समझाया। इसमें क्या होता है कि पहला पार्ट क्या करता है, देखिए अगर मैं पढ़ना चाहूँ तो पढ़ कर बता सकता हूँ कि क्या क्या चीज़ होता है। तो सबसे पहला काम Push-pull amplifier का यूज़ कहाँ किया जाता है, जहाँ पे हम लोगों को डिस्टॉर्शन कम से कम चाहिए। डिस्टॉर्शन कम होने का मतलब क्या है, अनवांटेड सिग्नल उसमें नॉइज वगैरह नहीं हो, कम से कम हो, और साथ में हाई इफिशियंसी सिग्नल चाहिए होता है। यानी हाई इफिशियंसी का मतलब क्या, जिसमें सिग्नल ज़्यादा हो, नॉइज कम हो, ठीक है। इस तरह का अगर हम लोग को डिजायर्ड आउटपुट सिग्नल चाहिए होता है तो हम लोग वहाँ पे Push-pull amplifier का यूज करते हैं। ओके, इसको Push-pull क्यों कहते हैं, तो इसका नाम Push-pull इसलिए है क्योंकि पहला ट्रांजिस्टर में जो होता है ना, बताया कि मैंने जो इनपुट सिग्नल आता है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। एक पार्ट पहले ट्रांजिस्टर से पहले ट्रांजिस्टर पे पुश कर दिया जाता है, ठीक है, और दूसरा पार्ट क्या होता है, सेकंड ट्रांजिस्टर पे जाता है। तो पहले ट्रांजिस्टर पे क्या होता है, लिखिए यही लिखा हुआ कि push pull is name because one transistor push the current towards the source. Okay, पहला ट्रांजिस्टर क्या करता है, करंट को पुश करता है सोर्स की तरफ। दूसरा क्या करता है, पुल करता है। दूसरा ट्रांजिस्टर क्या करता है, पुल करता है करंट फ्रॉम the sink. तो ये अभी आपको मैं डिटेल में अगर इसमें जाने लूंगा तो बहुत ज़्यादा डिटेल हो जाएगा, इसलिए आप बेसिकली समझिए कि Push-pull amplifier में क्या होता है, दोनों ट्रांजिस्टर मिलके एक ट्रांजिस्टर पुश का काम करता है, ठीक है, दूसरा पुल करने का काम करता है सिग्नल को। ओके, इसी तरह से इसका नाम पड़ता है Push-pull amplifier. Detail में अगर मैं जाऊंगा तो बहुत डिटेल इसमें फिर आ जाएगा। बेसिकली फंक्शन कैसे करता है, तो फंक्शन के लिए मैंने बताया, यही देखिए यहाँ लिखा हुआ, the signal to be amplified is first split into two identical signal 180 degree out of phase. ये भाई जो बात मैंने यहाँ पे आपको बताया अभी यहाँ पे कि ये क्या होता है, जो भी सिग्नल आता है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर देता है, और दोनों जो इनपुट सिग्नल होता है वो 180 डिग्री फेज शिफ्ट से होता है, यानी एक पॉजिटिव में होता है, दूसरा निगेटिव में होता है। ये भी आपको मैंने ड्रा करके यहाँ पे दिखाया था। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या है, आगे कह रहा है कि 180 डिग्री आउट ऑफ फेज होता है दोनों। Generally this splitting is done using an output coupling transformer. ये स्प्लिटिंग कैसे होता है, सिग्नल को दो पार्ट में कैसे स्प्लिट होता है, तो with the help of transformer. तो देखिए यही ट्रांसफार्मर से स्प्लिट होता है, यानी इसका सेकेंडरी वाइंडिंग दो पार्ट में है, इसीलिए ये क्या होता है, जो इनपुट आता है यहाँ पे वो दो पार्ट में स्प्लिट हो जाता है। ओके, यही कह रहा है the input coupling transformer is arranged that one signal is amplified to the input of one transistor and another signal is another signal is applied to the input of the other transistor. जो मैंने आपको कहा यहाँ पे सिंपल एज it is है कि पहला वाला जो इनपुट सिग्नल, जो पहला ये सिग्नल जो इनपुट आया वो दो पार्ट में डिवाइड हो गया। पहला क्या हो गया, पॉजिटिव सिग्नल, मतलब पॉजिटिव हाफ इस फॉर्म में, यानी पॉजिटिव कंपोनेंट का हो गया, और दूसरा 180 डिग्री क्या होता है, रिवर्स होता है, यानी निगेटिव कंपोनेंट टाइप का। और ये दोनों क्या होता है, अलग अलग ट्रांजिस्टर से एम्पलीफाइड होता है। पहला Q1 से एम्पलीफाइड होता है, दूसरा Q2 से एम्पलीफाइड होता है, और जो आपका आउटपुट आता है V1 V2, finally V naught क्या होता है, V1 minus V2 करते हैं, जिसके बाद हम लोगों को यहाँ पे डिजायर्ड आउटपुट मिल जाता है। ओके, यही इसका working प्रिंसिपल है।
ओके, I hope समझ में आ गया होगा आपको ये क्लियरली Push-pull amplifier क्या होता है और कैसे काम करता है। चलिए हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। ये क्या है, Emitter follower और common collector. ये तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। कहाँ पढ़ चुके हैं? ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग पढ़ा था तीन तरह का configuration, common base, common collector, common emitter. तो common collector का ही दूसरा नाम है Emitter follower. कभी कभी क्वेश्चन में आ जाता है कि draw the Emitter follower circuit, तो आपको समझ में नहीं आया कि सर तो पढ़ाए थे common emitter, common base, common collector, ये Emitter follower कहाँ से आ गया? तो it is nothing but the common collector, यानी common collector transistor का ही दूसरा नाम है Emitter follower. तो मैंने बोला था अभी आपको इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने कहा था कि जब आप कॉमन एमीटर ड्रा करते हैं तो हम लोग आउटपुट कहाँ लेते हैं, अक्रॉस the collector लेते हैं, अक्रॉस the collector लेते हैं, यानी कलेक्टर ये ऊपर रहता था और यहाँ से आउटपुट हम लोग लेते थे, ठीक है। लेकिन ये जब आप कॉमन, ये क्या है आपको common collector जब ड्रा कर रहे हैं तो देखिए कलेक्टर कॉमन हो गया और आउटपुट जो हम लोग ले रहे हैं वो किसके अक्रॉस ले रहे हैं, ये एमीटर के अक्रॉस ले रहे हैं, कलेक्टर के अक्रॉस नहीं लेना बल्कि एमीटर के अक्रॉस ले रहे हैं। देखिए यहाँ पे भी ये देखना, ये भी क्या है, ये दोनों सेम ही, ये दोनों सेम पिक्चर है, लेकिन अलग अलग मोड में दिखाया गया, अलग अलग तरीके से दिखाया गया। यहाँ देखिए क्लियर दिखाई दे रहा है, ये दिखने में लग रहा है कैसा कॉमन एमीटर। आपको अगर बेसिकली दिखाया जाए सिंपल, अगर पूछे कॉमन एमीटर ये कौन सा कॉन्फ़िगरेशन, आप धड़ से देखिएगा कि एमीटर कॉमन दिखाई दे रहा है तो बोल दीजिएगा कि ये तो कॉमन एमीटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन है, लेकिन नहीं, एक्चुअली में ये कॉमन एमीटर नहीं बल्कि common collector है। कैसे? क्योंकि यहाँ पे आउटपुट जब कॉमन एमीटर देखिएगा तो आउटपुट यहाँ से लिया गया था, यहाँ से आपको we out लिया गया था और यहाँ पे आर एल कनेक्ट करके आउटपुट यहाँ देखा गया था, ये कॉमन एमीटर का था। लेकिन अभी common collector में देख रहे हैं तो क्या है, वो आपका आउटपुट जो लिया गया है वो यहाँ से लिया गया एमीटर से। यहाँ जबकि पहले कॉमन एमीटर में कहाँ से था, कॉमन एमीटर में कलेक्टर टर्मिनल से आउटपुट था, जबकि common collector में क्या है, एमीटर टर्मिनल से आपका आउटपुट ड्रॉ होता है। ओके, तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि कॉमन एमीटर और common collector में बेसिकली जब ड्रा करेंगे तो क्या डिफरेंस होगा, ये ध्यान रखिएगा। अब इसका यूज के बारे में पढ़ लें कि इसका यूज कहाँ करते हैं। Common collector को हम लोग पढ़ रहे हैं तो क्यों यूज कर रहे हैं, क्या application है, क्यों इसको पढ़ना पड़ रहा है। तो इसका यूज होता है इंपिडेंस मैचिंग में। इंपिडेंस मैचिंग क्या होता है, जैसे अगर आपको कोई सर्किट, मतलब एक मान लीजिए आपका लाउड स्पीकर है, सपोज लाउड स्पीकर तो सबको देखा होगा लगा रहता है, ठीक है, यहाँ पे लाउड स्पीकर, ठीक है, इसका इनपुट जो होता है, इनपुट टर्म, इनपुट इंपिडेंस जो होता है वो बहुत कम होता है। लाउड स्पीकर का इनपुट इंपिडेंस बहुत कम होता है, ठीक है। और जो इसको ड्राइव करने के लिए जो सर्किटरी यूज होता है, मतलब जो पावर सर्किटरी यूज होता है, उसका आउटपुट इंपिडेंस बहुत हाई होता है। आउटपुट इंपिडेंस क्या होता है, यानी इंपिडेंस मतलब रेजिस्टेंस समझिए, इसका आउटपुट रेजिस्टेंस बहुत हाई होता है। जब हम इसको डायरेक्ट इससे कनेक्ट कर देंगे तो इसका आउटपुट रेजिस्टेंस बहुत हाई है, इसका कम है, तो दोनों क्या हो जाएगा, मिसमैच हो जाएगा और यहाँ से सिग्नल ट्रांसमिट ही नहीं होगा। तो जब तक आपका इंपिडेंस दोनों मैच नहीं करेगा, दोनों इक्वल नहीं होगा, तब तक आपका सिग्नल ट्रांसमिट नहीं होगा और आपका एफिशिएंसी बहुत लो होगा। तो हम लोगों को हायर एफिशिएंसी का सिग्नल चाहिए, तो हम लोग क्या करते हैं, ऐसा बीच में एक ऐसा सर्किटरी यूज करते हैं जिसका इनपुट इंपिडेंस हाई हो, ताकि इसका हाई इंपिडेंस, इसका हाई आउटपुट इंपिडेंस इसकी हाई इनपुट इंपिडेंस से आके मिल जाए, ओके, और आउटपुट इंपिडेंस इसका क्या हो, कम हो, ताकि इसका आउटपुट इससे आके जुड़ जाए, इसका लो आउटपुट इंपिडेंस इसके लो आउटपुट लो इनपुट इंपिडेंस से मिल जाए और इसका हाई इनपुट इंपिडेंस इसके हाई आउटपुट इंपिडेंस से मिल जाए। यानी कहने का मतलब क्या है कि आपका मेन पावर सर्किट जिससे आपको लाउड स्पीकर को ड्राइव करना है, यानी जिससे आपको लाउड स्पीकर को चलाना है, इन दोनों का इंपिडेंस जो है, इसका आउटपुट इंपिडेंस हाई है, इसका क्या है, इसका आउटपुट इंपिडेंस हाई है, इसका लो है। तो बीच में हम एक अलग से सर्किट लगा रहे हैं जो इन दोनों को मैच कर दे, जिसका क्या हो जाए, इनपुट इंपिडेंस क्या हो जाए, हाई हो जाए, इनपुट इंपिडेंस क्या हो जाए, हाई हो जाए, और आउटपुट इंपिडेंस क्या हो जाए, लो हो जाए, जिससे हाई इंपिडेंस हाई इंपिडेंस के साथ मैच कर जाएगा, लो इंपिडेंस लो इंपिडेंस के साथ मैच कर जाएगा, और उसके बाद जो भी सिग्नल यहाँ से ट्रांसमिट होगा उसका एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा। तो इस तरह का सर्किटरी जो इस पर्पस के लिए इस्तेमाल होता है कि इंपिडेंस दोनों का मैच हो सके, उसको कहते हैं इंपिडेंस मैचिंग सर्किट। और ये common collector कॉन्फ़िगरेशन जो है वो इसी की तरह वर्क करता है, as a impedance matching circuit की तरह। मतलब इसका इनपुट इंपिडेंस जो होता है वो बहुत हाई होता है और आउटपुट इंपिडेंस जो होता है इसका बहुत कम होता है, जिसकी वजह से इसको हम लोग यूज करते हैं as a impedance matching circuit की तरह। ओके, तो I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा आसानी से। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोगों का है वो है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही यूनिक नेम है उसका। उसका नेम है Darlington amplifier, Darlington amplifier. Okay, name ही अलग है। तो इसमें क्या है, ये भी क्या है, एक ट्रांजिस्टर amplifier सर्किट है, जिसमें क्या है, दो कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर को इस तरह से कनेक्ट किया जाता है। देखिए ये भी कॉमन एमिटर है, ये भी कॉमन एमिटर है। दो ट्रांजिस्टर को इस तरह से, दो एनपीएन ट्रांजिस्टर है, यहाँ दो पीएनपी को यूज करके बनाया गया। तो दो एनपीएन ट्रांजिस्टर को इस तरह से कनेक्ट किया जाता है कि दोनों का कलेक्टर एक साथ कनेक्ट हो। देखिए इसका कलेक्टर और इसका कलेक्टर दोनों एक साथ कनेक्टेड है, एक जगह पे जाके ज्वाइन है। और पहले वाले का एमीटर का आउटपुट, यानी यहाँ आउटपुट निकल रहा होगा, तो पहले वाले का आउटपुट दूसरे के इनपुट में जा रहा हो। ओके, पहले वाले का एमीटर टर्मिनल दूसरे के बेस टर्मिनल से कनेक्टेड हो। ओके, तो इस तरह का कॉन्फ़िगरेशन, इस तरह का कनेक्शन कहलाता है Darlington amplifier बनाता है। ओके, इसको हम लोग एनपीएन यूज करके बनाया है, यहाँ हम लोग पीएनपी यूज करके बनाया है, दोनों सेम है। तो आपसे पूछेगा सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें क्या है कि Darlington amplifier में दो ट्रांजिस्टर होता है, दोनों एनपीएन हो सकता है या दोनों पीएनपी हो सकता है। ओके, दोनों ट्रांजिस्टर को हम लोग इस तरह से कनेक्ट करते हैं कि दोनों का कलेक्टर टर्मिनल एक साथ कनेक्टेड हो और बेस टर्मिनल क्या हो, बेस टर्मिनल दोनों का क्या है, अलग अलग है। इसका बेस यहाँ इनपुट बेस के बेस पे इनपुट अप्लाई होगा, जबकि इस पे, इसके बेस पे क्या अप्लाई होगा, पहले वाले ट्रांजिस्टर का एमीटर टर्मिनल आके इससे कनेक्टेड होगा। तो ऐसा कनेक्शन कहलाएगा Darlington amplifier. इसका यूज क्या है, देखिए तो इसको मैंने यही इसी चीज को यहाँ पर ड्रा किया है कंप्लीट सर्किट के साथ। ये क्या है, इसका सिंबल छोटा सा बन गया, यहाँ कंप्लीट सर्किट बन गया बाइसिंग के साथ। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, ये एक एमीटर टर्मिनल, ये एनपीएन ट्रांजिस्टर, ये भी एनपीएन, इसका एमीटर क्या हो, इसके बेस में चला गया और दोनों का कलेक्टर, दोनों का कलेक्टर जाके एक साथ वीसीसी से कनेक्टेड हो गया। ओके, यहाँ से हम लोग जो भी इनपुट अप्लाई करेंगे यहाँ पे आउटपुट रिसीव होगा।
तो इस तरह का कनेक्शन कहलाता है Darlington पेयर amplifier. इसका यूज़ क्या है? ये हम लोग इस तरह से जो ट्रांजिस्टर को कनेक्ट कर रहे हैं, इसका सबसे बड़ा यूज़ है कि इसका जो करंट गेन होता है, इसका जो करंट गेन होता है वो बहुत ही हाई होता है। तो जब हम लोगों को हायर करंट गेन चाहिए होता है, यानी कि इनपुट करंट बहुत कम हो और आउटपुट करंट हम लोगों को बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, तब हम लोग ट्रांजिस्टर को इस तरह से कनेक्ट करते हैं। तो इस तरह से जब हम लोग कनेक्ट करते हैं तो जो हम लोग को Common collector गेन मतलब आउटपुट का जो करंट गेन मिलता है वो beta one into beta two. Beta one क्या है? पहले वाले ट्रांजिस्टर का करंट गेन, बीटा टू क्या है? दूसरे वाले ट्रांजिस्टर का करंट गेन। ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाता है। ये दोनों मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा? मान लीजिए इसका करंट गेन फाइव है, इसका करंट गेन मान लीजिए सिक्स है, तो अब अलग अलग रहेगा तो इसका फाइव इसका सिक्स यानी ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? छः पाँच ग्यारह। लेकिन अगर इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा करंट गेन? थर्टी। तो करंट गेन बहुत हाई हो जाएगा। तो इसीलिए हम लोग Darlington पेयर को यूज़ करते हैं, जहाँ पे हम लोग को हायर करंट गेन का रिक्वायरमेंट होता है वहाँ पे हम लोग इस सर्किट को यूज़ करते हैं। तो आपको अगर ड्रा करने के लिए आए draw the Darlington pair amplifier, तो आप इस सर्किट को ड्रा करेंगे। ओके, तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है कि Darlington पेयर amplifier का क्या है, आपका application क्या है। तो ये इसका application है कि हायर करंट गेन जहाँ रिक्वायर होता है वहाँ हम लोग इस पेयर को यूज़ करते हैं। ओके, नेक्स्ट टॉपिक हम लोगों का है ट्यून्ड amplifier, जो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। अभी तक के लिए फिलहाल इतना ही। ओके, अब लोग, अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much for watching this. We will meet in the next lecture.